हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? तो चलिए आज मेरे किचन में हम बनाएंगे paneer की एकदम मज़ेदार recipe जो है वाइट paneer कोरमा, या फिर आप इसे Black Pepper paneer भी बोल सकते हो। हम्म, वैसे मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, तो आप मुझे कमेंट में बताइए इस recipe का नाम क्या होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब ना पैन में एक नॉनस्टिक पैन ले लीजिए, उसमें हमें बटर डाल के अच्छे से paneer के पीसेस को ना गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। थोड़ी सी मैं यहाँ पे मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ और एकदम बढ़िया paneer को फ्राई कर लेते हैं। जैसे paneer फ्राई हो जाए एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब ठंडा होने के बाद ना इसके पीसेस करके हम इसे साइड में रख देंगे। अब सेम ही पैन लेके उसमें थोड़ा सा मैं दो चम्मच तेल डालूंगी और हमें ग्रेवी पेस्ट बनानी है। उसके लिए प्याज के बड़े-बड़े टुकड़ों को ना अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब इसमें अदरक का एक छोटा टुकड़ा, अदरक ना छोटा सा ही टुकड़ा डालिए, मिर्ची और लहसुन की कुछ कलियां डाल के इसे फ्राई कर लेंगे। अब ना मैं यहाँ पे खड़े मसाले डाल रही हूँ, लिस्ट मैं यहाँ पे स्क्रीन पे दे दूँगी। उसी के साथ साथ काजू डालेंगे ग्रेवी को थिकनेस लाने के लिए। अब इस मसाले को अच्छे से भूनना है हमें और जैसे थोड़ा ठंडा हो जाए, ठंडा होने के लिए फ़ैन के नीचे रखिए, पाँच मिनट में हो जाएगा। अब इसे एकदम स्मूथ पेस्ट बनानी है। चलिए सेम पैन ले लेते हैं, बर्तन ज़्यादा मांजने की ज़रूरत नहीं है, एक ही पैन में सारी चीज़ें निपटा लेंगे। अब ना पैन में मैंने बटर और तेल डाला है और जो हमने ग्रेवी बनाई थी उसे डाल के अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे स्लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब यहाँ पे डालना है दही, उसे अच्छे से मिला के तीन से चार मिनट के लिए ढक्कन लगा के अच्छे से पका लेना है। अब आप देख सकते हो बॉईल आ चुका है, अच्छे से मिला लेते हैं सारी चीज़ों को। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे हम डालेंगे पानी। पानी अब मैंने जो मिक्सर ग्राइंडर में मसाला चिपका था उसमें थोड़ा डाल लिया था, आप चाहे तो थोड़ा एक्स्ट्रा भी डाल सकते हो कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए। ग्रेवी में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और paneer के टुकड़े। मसालों में ना बस काली मिर्च, गरम मसाला और कसूरी मेथी मैंने यहाँ डाली है, लाल मिर्च बिल्कुल भी नहीं डालनी है। बस सारी चीज़ों को मिला लेते हैं, ढक्कन रख के दस से पंद्रह मिनट पकने देते हैं और हमारी सब्ज़ी यहाँ पे एकदम रेडी है। खुशबू इसकी लाजवाब है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर recipe पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।